सही चुनाव कीजिए। मैं सोचती हूँ कि हम कितने चुनाव, हम कितने फैसले करते हैं प्रत्येक दिन। मैंने बेशक इसके बारे में बहुत सोच विचार किया है, इसीलिए मैं निश्चित जानती हूँ कि वो कई सौ होते हैं प्रतिदिन। बिस्तर से उठना एक चुनाव होता है। आप किस वक्त सोने जाते हैं वो एक चुनाव होता है। आप जो खाते हैं और अपना समय कैसे व्यतीत करते हैं ये चुनाव होता है। आपके विचार एक चुनाव होते हैं। मैं जानती हूँ कई बार हमें ये समझने में समय लगता है क्योंकि हम सोचते हैं मेरा उस पर वश नहीं जो मेरे दिमाग में आता है, परंतु सच ये है कि आप अपने विचारों का चुनाव कर सकते हैं। आप फैसला कर सकते हैं कि आप उसमें से किस को दिमाग में घुसने देंगे और किससे आप पीछा छुड़ाएंगे। शब्द बहुत महत्वपूर्ण होते हैं। हमें जरूरत है बहुत सावधानी से बात करने की और समझदारी से चुनाव करने की। हम अपने पैसों का जो करते हैं वो एक चुनाव होता है। हम पैसा बचाते हैं या नहीं वो एक चुनाव है। यदि आप इस वक्त नहीं बचाएंगे तो आप बाद में पछताएंगे जब आप बूढ़े होंगे। और मैं इसलिए सही चुनाव करने के बारे में सिखाना चाहती हूँ कि अव्वल तो ये सचमुच बाइबल का विषय है। दूसरा ये कि यदि आप सही चुनाव नहीं करेंगे तब आप अंत में पछताते रहेंगे। मैं चाहती हूँ कि आप इस बारे में सोचें। जब आप अच्छे चुनाव नहीं करेंगे तो आप बाद में पछताएंगे। यदि कोई आपको सही चुनाव करना नहीं सिखाएगा तब अफसोस कि जब आप अपने अंतिम समय में पीछे मुड़कर देखेंगे तो आपको केवल पश्चाताप होगा। मेरे पिता की मृत्यु लगभग चार वर्ष पहले छियासी की उम्र में हुई और चाहे उन्होंने मरने के चार वर्ष पहले मसीह को स्वीकार किया था, जिसकी मुझे बहुत प्रसन्नता थी, मैं सचमुच कह सकती हूँ कि जब मेरे पिता अपने गुजरे जीवन को देखते थे तो उन्हें केवल पश्चाताप ही होता होगा। छियासी वर्षों के बाद भी कुल मिलाकर दस लोग थे जो उनके अंतिम संस्कार पर आए, जिसमें ज्यादातर मेरे बच्चे थे जो मेरे लिए आए थे, केवल मेरे लिए। बहुत दुख होता है जब आप अपना संपूर्ण जीवन जी लेते हैं और कोई आपको याद नहीं करता जब आप चले जाते हैं, और इसका कारण वो सब गलत चुनाव हैं जो उन्होंने जीवन भर किए थे, जिन्होंने संबंध नहीं बनाए थे। वो लोगों के साथ बुरे थे, उनके साथ मित्रतापूर्वक रहना कठिन था। वो कठोर थे, आंकते थे और फैसले सुनाते थे, शोषण करते थे, और उन्होंने उसका मूल्य चुकाया। और उनमें से हर एक बात एक चुनाव थी। वो अपनी भावनाओं के अनुसार जिए थे और उनकी बहुत सी भावनाएं शत्रु से प्रेरित और उसके नियंत्रण में थी, क्योंकि उनके जीवन में परमेश्वर नहीं थे। मैंने अंतिम चार वर्षों में अपने पिता में बहुत तब्दीलियां देखी। मैं जानती हूँ कि उन्हें मुझे देखकर मेरा शोषण करने का पश्चाताप होता था। मैं जानती हूँ कि वो मेरी माँ को देखकर हमेशा पछताते थे कि वो नशे में घर आकर उन्हें पीटा करते थे। और मैं जानती हूँ वो मेरे भाई के बारे में सोचते थे जिसे हम में से कोई भी अधिक नहीं मिला क्योंकि उसके जीवन का बहुत बुरा हश्र हुआ। मैं जानती हूँ मेरे पिता को पश्चाताप था कि उन्होंने उसके साथ समय नहीं गुजारा, उसके साथ खेल नहीं खेले और उसे बहुत से गलत काम करने सिखाए। मैं नहीं समझती कि मैं कभी भूल पाऊंगी कि मुझे उनके जीवन को देखकर और ये समझकर कितना अफसोस हुआ था कि छियासी वर्षों के बाद उनके पास पश्चाताप के अलावा कुछ नहीं था। मैं आशा और प्रार्थना करती हूँ कि आप में से किसी के साथ ऐसा ना हो, क्योंकि आप में से बहुत से जो इस सभा में हैं और बहुत से टीवी के दर्शक भी मसीही हैं और आपके जीवन में मसीह है। मेरी आशा और प्रार्थना है कि ये आपसे बेहतर चुनाव करवाएगा, पर सारे संसार में ऐसे कई लाख मसीही हैं जो अभी भी गलत चुनाव करते रहते हैं हर दिन। हम अपनी आज़ादी के बारे में बहुत बातें करते हैं और इसके कि मसीह हमें कैसे आज़ाद करता है, और जब आप एक मसीह होते हैं आपको आज़ादी मिलती है, आपको बंधनों इत्यादि से पूरी आज़ादी मिलती है, पर आपको समझना है कि आज़ादी के साथ जिम्मेदारी भी होती है। इसीलिए हमें अपना चुनाव करने की आज़ादी होती है, पर हमारे द्वारा किया हर चुनाव असल में एक बीज होता है जो हम बोते हैं, और हर बीज जो हम बोते हैं वो लाता है किसी प्रकार की फसल हमारे जीवन में। हम बात करने वाले हैं बुद्धिमानी के बारे में इस सप्ताह। बाइबल में बहुत लिखा है बुद्धिमानी के बारे में, और ये कि बुद्धिमान होना कितना अच्छा होता है और कैसी मूर्खता होती है मूर्ख होना। और बुद्धिमानी, मैं चाहती हूँ कि आप ये याद रखें, यदि आप लिख रहे हैं तो इसे लिख डालिए, यदि आप रिकॉर्ड किया हुआ संदेश खरीदेंगे तब आपके पास ये होगा। पर मुझे विश्वास है कि बुद्धिमानी, और ये बुद्धिमानी कोई आकर्षक परिभाषा नहीं है, पर ये बुद्धिमानी की मेरी अपनी परिभाषा है और मुझे ये सही लगती है कि बुद्धिमानी हमेशा आज वो करने का चुनाव करती है जिससे बाद में उसे संतोष होगा। आप ये समझे? बुद्धिमानी इस समय वो करने का चुनाव करती है जिससे उसे संतोष होगा बाद में। हम फैसले करते हैं जो बहुत साधारण होते हैं, जिनसे शायद हमारे जीवन में कोई बड़ा अंतर नहीं आता। हम हर दिन भर वो करते हैं, सुबह शाम वो करते हैं, हम क्या खाने वाले हैं, हम कौन से काम करने वाले हैं, क्या हम वो समाप्त करेंगे जो हमने आरंभ किया था, हम अपने खाली समय में क्या करने वाले हैं, क्या आज हम व्यायाम करेंगे या उसे कल के लिए टाल देंगे, क्या हम क्षमा करेंगे, क्या हम अपने को परेशान करने वाले पर दया करेंगे। पर इसके अलावा हम जीवन बदलने वाले फैसले भी करते हैं। मेरे विचार से यहाँ कुछ ऐसे लोग हैं जिन्हें अपने जीवन की कुछ चीज़ों के बारे में महत्वपूर्ण फैसले करने और ऐसे बहुत से लोग टीवी द्वारा देख रहे होंगे जिन्हें कुछ फैसले करने की आवश्यकता है। वो अपने जीवन से प्रसन्न नहीं है, वो अपने जीवन की परिस्थितियों से संतुष्ट नहीं है, पर सबसे बदतर काम आप ये कर सकते हैं कि आप वही काम करके जो आपने हमेशा किया है, भिन्न भिन्न नतीजों की आशा करते हैं। यदि आप अपने जीवन में बदलाव चाहते हैं तो उसे वो बदलना होगा जो वो करते आए हैं। खुशी की बात यह है कि आप कर सकते हैं। बहुत वर्षों तक गलत फैसले और शायद पहले लगभग 20 मिनटों में मैं इस बारे में बात करूँगी कि गलत फैसले करने पर क्या होता है, पर किसी को हताश और उदास होकर यह नहीं सोचना है आपकी बातें सुनने के बाद। मुझे लगता है कि मैं सचमुच मुश्किल में हूँ। सुसमाचार के संदेश की शुभ खबर यह है कि आपके द्वारा किया हर सही फैसला उल्टे में मदद करता है। आपके द्वारा अतीत में किए सभी गलत फैसलों के नतीजे को। यह अच्छी खबर है ना? आपके द्वारा किया हर सही फैसला, जैसे कि आप यहाँ आने के फैसले से भी आपको मदद मिलेगी उन कुछ गलत फैसलों के नतीजे को पलटने में जो आपने अतीत में किए थे। परमेश्वर के वचन से आपके मन का नवीनीकरण होगा, आपको परमेश्वर के वचन पर शिक्षा दी जाएगी। हम पहले ही लोगों की चंगाई के लिए प्रार्थना कर चुके हैं। आज बहुत से लोग पहले ही फैसला कर चुके हैं मसीह को अपना मुक्तिदाता स्वीकार करने का। सो हम फैसले करते रहते हैं हर समय। मैं शिक्षा के आरंभ में ही ये कहना चाहती हूँ, मैं चाहती हूँ आप इसे याद करने की कोशिश करें और मुझे स्वयं भी इसे याद करने की आवश्यकता है। मैं नहीं समझती कि हम कभी सचमुच अच्छे फैसले करने की आशा कर सकते हैं यदि हम अपनी गति थोड़ी कम नहीं करेंगे। हम एक बहुत तेज गति वाले समाज में रहते हैं और हमें ढेर सारी जानकारी प्राप्त होती है। हर एक उसके लिए हमें प्रवृत्ति होती है जल्दबाजी में फैसले करने की। उनमें से शायद कुछ ठीक हों, पर हमें कुछ चीजों में गति कम करनी है। उन चीजों में से एक चीज है जिसमें गति कम करनी है, वो है कि हमें बोलने से पहले थोड़ा सोचना है। आमीन। और मुझे आज रात ये भूल गई थी कि मुझे उससे बहुत परेशानी हुई क्योंकि मैं आज यहाँ आकर आपको ये संदेश देना चाहती थी, पर मुझे घर से किसी ने फोन किया और मुझे उन्होंने बताई एक बात किसी और के बारे में जो अच्छी नहीं थी और मुझसे उससे निपटने का तरीका पूछा। सो मैंने उन्हें वो बताया जो मेरे अनुसार उन्हें करना चाहिए था। ये कहते ही मुझे अपने मन में ये अनुभूति हुई कि मुझे किसी और को ये बताने की आवश्यकता नहीं, पर जो पहला व्यक्ति मुझे मिला मुझसे बताया बिना नहीं रह गया। जैसे ही मैंने बताया, आप अवश्य जानते होंगे कि वचन आपसे बात करता है, जो जिस पल मैंने बताया मुझे ये वचन मिला, प्रेम बहुत से पापों को ढकता है। मैं उसी समय जान गई कि मुझे उसे ढकना और अपना मुंह बंद करना चाहिए था। मैंने ऐसा क्यों नहीं किया? केवल इसलिए कि मैंने बहुत सोचा नहीं था उसके बारे में जो मैं बोलने वाली थी। मैंने यूं ही कह दिया, फिर मेरे हाथ क्या लगा? पछतावा। इसलिए मुझे चार बार पश्चाताप करना पड़ा, चाहे एक बार ही पर्याप्त होता, पर हमें महसूस होता है कि हमारा कई बार पश्चाताप करना अच्छा होता है, क्योंकि मैं तैयार हो रही थी यहां आकर आपको अच्छा चुनाव करने को कहने के लिए, विशेषकर अपने शब्दों के बारे में। पर मेरे विचार से वो भी अच्छा उदाहरण बन सकता है कि हम सभी को परमेश्वर को जवाबदेह रहना है अपने चुनाव के मामले में। और मेरे विचार से आप भी मेरी तरह जानते होंगे कि ये दुख की बात है कि हम अपने जीवन का बड़ा हिस्सा ऐसे काम करते हुए व्यतीत करते हैं और कभी इतनी देर नहीं रुकते कि समझ सके कि अपने पवित्र आत्मा को व्यथित किया है या ऐसा बीज बोया है जो बुरा नतीजा मिलेगा हमारे जीवन में। सो मैं चाहती हूँ आप दो वचनों को देखें जो इस श्रृंखला के लिए नींव के जैसे होंगे। आप जानते हैं मैं टीचर हूँ, बाइबल की टीचर, इसलिए मुझे अच्छा लगता है कुछ सभाएं किस चीज के साथ जुड़े रहना और उसके बारे में भिन्न दृष्टिकोणों से सिखाना। एक बात तो तय है, जब आप यहाँ से जाएंगे, चाहे आप यहाँ एक सभा में आए थे या चारों में आए थे, तो विशेष रूप से यहाँ से जाने पर आपको इसके बारे में इतना ज्ञान होगा कि आपको थोड़ा अधिक सोचने की आवश्यकता है उन फैसलों के बारे में जो आप करते हैं। इस सप्ताह हम ये सीखेंगे कि हमें अपने फैसले स्वयं करने चाहिए और हमें दूसरे लोगों को अपने फैसले नहीं करने देने चाहिए। सो ये आप में से बहुतों के लिए अच्छा होगा जिन्हें स्वीकृति की लत लगी है और उन्हें लोगों को प्रसन्न करने की बहुत आदत पड़ गई है, जिससे आप स्वयं प्रसन्न नहीं हैं। आप प्रसन्न नहीं हैं क्योंकि आप अपना सारा समय किसी ऐसे को प्रसन्न करने की कोशिश में गुजारते हैं जिन्होंने कभी प्रसन्न न होने का फैसला किया है। व्यवस्था विवरण उन्नीस। मैं तुम्हारे सामने जीवन में आज आकाश और पृथ्वी दोनों को तुम्हारे सामने इस बात का साक्षी बनाता हूं कि मैंने जीवन और मरण को तुम्हारे आगे रखा है। अब इसके बारे में सोचिए, हम अक्सर ये वचन सुनते हैं, पर इसके बारे में सोचिए। मैंने जीवन और मरण, आशीष और श्राप को तुम्हारे आगे रखा है, इसलिए तू जीवन ही को अपना ले कि तू और तेरा वंश दोनों जीवित रहें। जब हम चुनाव करते हैं, वो न केवल हमें प्रभावित करते हैं, बल्कि वो प्रभावित करते हैं उन पीढ़ियों को जो हमारे बाद आती हैं और उन्हें जो हमारे आसपास है। मुझे कई बार ऐसा कहना पसंद है कि ये ऐसा है जैसे परमेश्वर ले रहे हैं एक अनेक सवालों वाली परीक्षा और उन्होंने हमारी परीक्षा से पहले बता दिया है जवाब क्या है। मैं तुम्हारे सामने रखता हूं एक जीवन, दूसरा मृत्यु। स्वाभाविक उत्तर जीवन को चुनो, चाहे Yesu इसलिए मरे कि हमें बढ़िया जीवन मिले। कई बार गारंटी नहीं है, ये महत्वपूर्ण नहीं है कि शहर का सबसे बढ़िया नबी आकर आपके बारे में भविष्यवाणी करे। कई बार जब आपके सामने भविष्यवाणी करता है, यदि वो सही और परमेश्वर से सुन रहे हो, वो आपके सामने एक संभावना की भविष्यवाणी करते हैं, पर वो निश्चित नहीं होता क्योंकि हम परमेश्वर के साथ सहभागी हैं और हर बार जब परमेश्वर के वचन में कोई वादा पढ़ते हैं तो हमें हमेशा संतुलन के लिए एक बीज बोना पड़ता है, चाहे वो आज्ञा पालन का बीज या और जो भी हो। इस किताब में दिए शानदार वादे अपने आप इसलिए हम पर नहीं गिर जाएंगे क्योंकि हम इच्छा करते हैं, वो चुनाव द्वारा मिलते हैं। मुझे एक महिला याद है जो मेरी एक सभा में आई थी और उसका शोषण हुआ था और बहुत सी समस्याएं थी उसकी शख्सियत से, उसके कारण वो पिछले कई वर्षों से लगातार संदेश सुनती आई थी। उसने कहा, मुझे एक मेज पर कुछ लोगों के साथ बैठाया गया क्योंकि वहां की व्यवस्था एक दावत की जैसी थी। उसने कहा, ये बहुत दिलचस्प है कि परमेश्वर ने मुझे एक ऐसी मेज पर बैठाया जहां ऐसे बहुत से लोग थे जिस पर वही गुजरी थी जो मुझ पर गुजरी थी, और मैंने उससे ये सुना, परमेश्वर ने मुझे दिखाया कि मुझे ये करना चाहिए, वो करना चाहिए, मैंने किया तो मुझे ये नतीजा मिला। ये सुनकर किसी और ने कहा, हाँ, और परमेश्वर ने मुझे ये करने को कहा, वो करने को कहा और मुझे ये नतीजा मिला। उन सभी को अच्छे नतीजे मिले थे। उसने कहा, मुझे समझ आई इस सप्ताह की मेरी समस्या क्या थी। <laughs> अच्छा होगा यदि आज कोई यहाँ कुछ सीख लेगा। उन्होंने कहा, मुझे समझ आया कि मेरी क्या समस्या थी। परमेश्वर ने उनसे जो भी करने को कहा था वही उन्होंने मुझे भी करने को कहा था। उनमें और मुझ में केवल यही अंतर है कि उन्होंने वो किया था और मैंने नहीं किया था। हमें शायद रुककर इसके बारे में थोड़ा सोचना चाहिए। रोमियो पांच उन्नीस, क्योंकि जैसा एक मनुष्य के आज्ञा न मानने, लापरवाही या सावधानी और आदेश न मानने से बहुत लोग पापी ठहरे, वैसे ही एक मनुष्य के आज्ञा मानने से बहुत लोग धर्मी ठहरेंगे। आइए इसे थोड़ा अलग तरीके से पढ़ते हैं। क्योंकि जैसे एक मनुष्य के गलत चुनाव से बहुत से पापी बने, एक मनुष्य के सही चुनाव से बहुत से धर्मी बनाए गए और उन्हें धर्मी ठहराया गया परमेश्वर के साथ। देखिए, यदि आप बहुत लंबे समय से परमेश्वर की सेवा करते आए हैं, इस बात की बहुत संभावना है कि किसी और ने मसीह को स्वीकार किया है आपकी गवाही के कारण, आपके कहे शब्दों के कारण, उस जीवन शैली या उस बदलाव के कारण जो उन्होंने आप में देखा या आपने उन्हें न्योता दिया अपने साथ गिरजे जाने का, या शायद आपने उन्हें मेरे या किसी और प्रोग्राम के बारे में बताया था जो आपको पसंद है और उन्हें एक मौका मिला था मसीह को स्वीकार करने का। देखिए, यदि आपने मसीह की सेवा करने का सही चुनाव न किया होता तो आपने उन्हें सकारात्मक तरीके से प्रभावित न किया होता। मेरे दादा ने कुछ गलत चुनाव किए थे जिन्होंने मेरे पिता को प्रभावित किया। उसके बाद मेरे पिता ने बुरे चुनावों ने मुझे प्रभावित किया। परमेश्वर का धन्यवाद कि तीस के दशक में प्रवेश करने पर मैंने आखिरकार सचमुच परमेश्वर के साथ गंभीरता से चलना आरंभ किया। मैं उससे पहले भी मसीही थी, पर मैं केवल गिरजे जाने वाली मसीही थी। मैं असल में अच्छे चुनाव नहीं करती थी, मैं केवल सुनती थी, करती नहीं थी। और मैंने कुछ सही काम किए थे, मैंने सब कुछ गलत नहीं किया था, मेरे जीवन में कुछ अच्छा फल था, पर मैं तब भी वो नहीं समझती थी जो आज आपको बता रही हूँ कि हमारा हर फैसला एक बीज होता है जो हम बोते हैं। और ये कि परमेश्वर के सभी वादे अपने आप हम पर नहीं गिर जाएंगे, वो तब प्राप्त होंगे जब हम वो करने का चुनाव करेंगे जो परमेश्वर हमसे करने को कहें। परमेश्वर हमसे कभी कुछ करने को नहीं कहते, हमारा उससे कोई लाभ न होता हो तो। मैं जानती हूँ कि परमेश्वर शायद इस वक्त आपसे कुछ लोगों के साथ ऐसी बातों के लिए निपट रहे हैं जो बहुत कठिन हैं। वो आपको शायद ऐसे व्यक्ति पर दया करने को कह रहे हैं जो शायद कुछ बुरे हैं और आप सोचते हैं अन्याय है, ये सही नहीं है। पर देखिए, यदि आप वो करेंगे जो परमेश्वर आपसे करने को कहते हैं, आप बेहतर मनुष्य होंगे। पर यदि आप अपने दिल में नाराजगी और कड़वाहट भरे रहेंगे तो ये आपको परमेश्वर की उपस्थिति से दूर रखेगा। आप अपने जीवन में अपनी प्रत्यक्ष उपस्थिति का आनंद नहीं ले पाएंगे। ये पवित्र आत्मा को दुखी करता है। आप भी दुख महसूस करेंगे क्योंकि पवित्र आत्मा आप में है और वो बहुत दुख महसूस कर रहे होते हैं। ये यदि नामुमकिन नहीं हो तो कठिन बनता है आपकी प्रार्थनाओं का पूरा होना, क्योंकि बाइबल में लिखा है कि यदि तुम दूसरों को क्षमा नहीं करोगे, मैं तुम्हें क्षमा नहीं करूंगा। पर आधी दुनिया क्रोधित है और ये केवल और मसीह नहीं, बहुत से मसीह क्रोधित हैं। उनमें कड़वाहट है और नाराजगी है। वो उन लोगों से भी क्रोधित हैं जिनके साथ गिरजे जाते हैं। वो एक चुनाव होता है, पर मुझे महसूस होता है, महसूस होता है, महसूस होता है। पर देखिए, इसीलिए परमेश्वर हमें चुनाव करने की आज़ादी देते हैं। चुनाव का अर्थ यह है कि हमें अपनी भावनाओं के द्वारा नहीं जीना है, और ये है कि हमें अपने विचारों के अनुसार नहीं जीना है, और ये कि मुझे उसके अनुसार नहीं जीना है जो आप सोचते हैं। मेरे विचार से आप में से कईयों को कुछ फैसले करने की आवश्यकता है। आप में से कईयों को कुछ ऐसे फैसले करने की आवश्यकता है जो उन कुछ फैसलों के नतीजे को रद्द करने में मदद करेंगे जो आपने किए थे अतीत में। और इस वक्त आमीन कहकर किसी का कुछ बिगड़ेगा भी नहीं।
मुझे नफरत है खेद की उस भावना से, निराश होकर दुखी होने से, किसी ऐसे काम के बारे में व्यथित होने के जो मैंने किए हों और जिसे अब पीछे जाकर रद्द करना मुझे आता न हो। क्या कभी कुछ कहने या करने के बाद आपको ऐसी इच्छा नहीं हुई कि काश आपने ऐसा न किया होता? मेरे पास एक ताज़ा उदाहरण है। क्या आपकी कभी ऐसी इच्छा हुई कि काश आपने किसी से कुछ कहा होता जब आपको मौका मिला था, पर फिर बहुत देर हो गई और आप वो कह नहीं पाए थे? काश मैंने समय रहते पैसे बचाए होते और तब शायद मैंने अपनी पिछली गाड़ी पैसे देकर खरीदी होती और मुझे किस्त न देनी पड़ती। खैर, आपने ऐसा किया नहीं था। ऐसा नहीं था कि परमेश्वर ने आपके दिल में वो करने की नहीं डाली थी, पर आपने उनकी बात नहीं सुनी। शायद आपकी एक गाड़ी थी, किश्तें समाप्त हुई थी और परमेश्वर ने आपको सुझाव दिया था, तुम वो पैसे लेकर जिनकी तुम हर माह किश्तें देते थे उन्हें जमा करना आरंभ करो ताकि अगली बार जब तुम्हें गाड़ी लेनी हो तुम नकद या ढेर सारा पैसा दे सकते हो ताकि तुम्हें बहुत किश्तें न देनी पड़े। पर हम ऐसा करते नहीं हैं। <laughs> क्या ऐसा करने पर आप नरक जाएंगे? नहीं, पर आपको खेद नहीं होगा। पर आप पाँच छह सात वर्षों तक गाड़ी को छह सौ सात सौ डॉलर की किश्त देते रहेंगे। यदि आप चाहते हैं तो खेद में रह सकते हैं। ये किन से बात कर रही हैं? यदि आप चाहें तो आप खेद में जी सकते हैं, पर ऐसा करना जरूरी नहीं है। इससे कहीं अच्छा है उत्तम फैसले करना ताकि आपको बिल्कुल खेद ना हो। कभी ऐसा कहा है, मुझे इतने सालों से व्यायाम न करने का खेद है? आप कहेंगे, यदि आप किसी दिन खुद को आईने में देखेंगे और वो सब जो यहां ऊपर था यहां नीचे दिखाई देगा। मेरी बात याद रखिए, जब ऐसा होता है, मैं नहीं जानता मुझे क्या हुआ है। आज जब आप डेव से मिले तो मैंने आपको बताया कि हमने उनकी सत्तरवीं वर्षगांठ मनाई थी कुछ दिन पहले, और लोगों ने हमें साफ झूठा कहा जब हमने उन्हें बताया कि वो कितने बूढ़े, कितने जवान हैं। माफ कीजिए, माफ कीजिए, माफ कीजिए, मुझे बूढ़ा कहने की अनुमति नहीं है। जब मैं लोगों को उनकी उम्र बताती हूँ, ऐसा कैसे है? इसका एक कारण यह है कि वो पचास सालों से व्यायाम कर रहे हैं। अब मैं उन्हें देखकर कह सकती हूँ, काश मैंने भी ऐसे किया होता। आप इस आप इस वक्त क्यों नहीं करते जो न करने के बाद में आपको अफसोस होगा? काश मैंने खाते समय इतना अधिक न खाया होता, अब बहुत देर हो गई है या आपके पेट में और आप दुखी हैं। काश मैंने अपने बच्चों के साथ अधिक वक्त गुजारा होता जब वो छोटे थे। अब मुझे महसूस होता है मानो मेरा उनसे कोई संबंध नहीं है, उन्हें मेरी परवाह नहीं है, मुझसे प्रेम नहीं है।
देखिए, हो सकता है मेरा प्रचार आप में जागरूकता लाए और आप उन कुछ गलत चुनावों के बारे में सोचे जो आपने किए थे। <laughs> यह आपको दोष देने के लिए नहीं है, हमें केवल ये बताने के लिए है कि हमें ये करते नहीं रहना चाहिए। आप अभी भी बदल सकते हैं। आज रात यहीं पर और कनाडा की सभा में, और आप में से हर एक भी जो ये प्रोग्राम देख रहा है, आप में से बहुत से सुबह के वक्त देख रहे होंगे, यह आपके लिए बदलाव का समय होगा। अब आप कहेंगे ये समय है मेरे बड़े होने का, जिम्मेदार बनने का और वो चुनाव करने आरंभ करने का जिससे मैं भविष्य में प्रसन्न होऊंगा। ऐसे मत जियो जैसे कल कभी नहीं आएगा, क्योंकि कल हमेशा आता है। मैं आपसे कुछ कहूं, परमेश्वर वो सब देखते हैं जो हम करते हैं, वहां ऊपर बैठे लोगों को भी और घर पर सोफे पर पसर कर देखने वालों को जो सोचते हैं कोई उनके बारे में नहीं जानता। हम जानते हैं आप वहां हैं। एक व्यक्ति ने गवाही दी थी कुछ सप्ताह पहले हमारे स्टूडियो में, जिससे सुनकर मैं हंसने लगी थी। उसने कहा, मैं परमेश्वर के लिए नहीं जी रहा था, मैं शराबी था, मादक पदार्थ लेता था और मुझ में कई व्यसन थे। उसने कहा, मैं दिन में अपनी कुर्सी पर बैठकर बियर पी रहा था। उसने कहा, <laughs> मेरी माँ आपको देख रही थी, आपने स्क्रीन के पार से मेरी ओर देखकर कहा, तुम जो कुर्सी पर पसर कर बियर पी रहे हो। उसने कहा, यह सुनकर मैं घबरा गया और मेरा बचाव हो गया। मुझे ये बहुत अचंभित करता है कि जब हम यहाँ पर यह सभा कर रहे हैं, पर लोग देखेंगे इस सभा को लगभग 40 भिन्न भिन्न भाषाओं में, दुनिया के अलग अलग कई हिस्सों में, और आप सोच रहे होंगे कि यदि आप बेहतर चुनाव करने का छोटा सा काम करने लगेंगे अपने जीवन में, उससे बहुत बड़ा बदलाव आएगा। मेरा मतलब परमेश्वर ये कहेगा, मैं तुम्हारे सामने जीवन और मृत्यु रखता हूं, कृपया जीवन चुनो ताकि तुम और तुम्हारी अंश जीती रहे। उनका अर्थ केवल सांस लेना नहीं था, बल्कि जीना था, ऐसे ही जीवन जीना था जो परमेश्वर को प्यारा था। क्योंकि हम जो फैसले करते हैं, हमारे द्वारा किया हर एक फैसला हमारे बच्चों को प्रभावित करता है। मेरे दादा के फैसलों ने मेरे पिता को प्रभावित किया, मेरे पिता के फैसलों ने मुझे अपने जीवन की सभी समस्याओं के बीच मैं ही कहीं मैंने किसी तरह अच्छे फैसले करना आरंभ किया और अब मेरे बच्चों का उससे बहुत बेहतर जीवन है जितना मेरा उनकी उम्र में था, और उनके बच्चों का जीवन उनसे भी बहुत अच्छा है, क्योंकि वो सारे इस वक्त सात, आठ, नौ, दस वर्ष के हैं। वो आराम से रविवार के स्कूल में जाने के कारण ऐसी बातें जानते हैं जिन्हें मैं पचास की होने तक नहीं जानती थी। इसीलिए आपका आज यहाँ आने का फैसला आपके परिवार को प्रभावित करेगा। मैं चाहती हूँ कि आप में से जो टीवी द्वारा वचन सुन रहे हैं इसे पूरी गंभीरता से लें। ये आपके परिवार को प्रभावित करेगा। हम इसे हमेशा देखते हैं और लोगों के जीवनों को रूपांतरित होते हुए देखते हैं, रूपांतरित होते हुए देखते हैं। ईश्वरीय बुनियादी सबसे महत्वपूर्ण और बहुमूल्य वस्तुओं में से है जो हम प्राप्त कर सकते हैं। बाइबल में लिखा है कि हमें बुद्धिमानी को खोजना है। नीति वचन आठ ग्यारह के अनुसार बुद्धि मूँगे से भी अच्छी है और सारी मन भावनी वस्तुओं में से कोई भी उसके तुल्य नहीं है। यदि हम परमेश्वर की बुद्धि को खोजेंगे अपने प्रतिदिन के फैसले करने के लिए, हम बाद में खेद में नहीं जिएँगे।
Joyce Meyer Ministries में आप हमारे लिए कितने अहम हैं, इसका आपको अंदाजा नहीं। हम आपके आभारी हैं और हम धन्यवाद करते हैं अपने सब मित्रों और सहयोगियों का कि उन्होंने इस विश्वव्यापी सेवकाई को संभव बनाया। मिलकर हम भूखों को खिला रहे हैं, गरीबों को पहना रहे हैं और कई देशों में सुसमाचार पहुँचा रहे हैं। कृपया हमसे संपर्क करें या विजिट करें J M M India dot O R G पर। आज ही अपनी प्रार्थना के अनुरोध बताने के लिए, हमारे साधनों के बारे में और जानकारी और Joyce की सभाओं का शेड्यूल जानने के लिए और हमारे सहयोगी बन जाएँ दुनिया भर में मसीह का प्रेम बांटने के लिए।